आज फिर से यह अनिर्देश मिला है कि आगे विदान प्रसत के सदस के रूप में राजनेतिक जिम्मेवारियों का निर्वहन करना है तो उसे मैं इमानदारी से करूँगा मैं निश्चीत रूप से पाटी ने जो मेरे नाम की घोसना की है इसके लिए मैं केंद्रे नित्रित्यों का प्रदेश नित्रित्यों का हिर्दय से आभार वेक्त करता हूं कि जो काम करने की जिम्मेवारी मेरे कंदों पे पिछले बारा वर्सों से पाटी ने विदान परिशत के सदस्य के रूप में दिया था उस काम को मैं इमांदारी से करता रहा हूँ और आगे भी पार्टी ने मुझे उस कारे को करने का निर्देश दिया है तो उसे मैं इमानदारी से करूँगा मैं तो मैंने कहा ना मैं तो पार्टी का कारे करता हूँ और पार्टी के अंदर बिभिन दाइतों का निर्वहन किया हूँ और पार्टी के हर आदेश को सिर आखों पे रखके जिम्मेवारी के साथ काम किया हूँ तो मैं मानता हूँ कि यह भी जो निर्णे है पार्टी ने मुझे जो जिम्मेवारी दी है इस जिम्मेवारी को भी मैं बहतर तरीके से निभा पाऊंगा इस बात का विश्वास है निश्ची तरपया चुनाओ सर पर है लोकसभा चुनाओ और आप बंगाल के प्रभारी भी हैं ऐसे में कैसे देख रहे हैं इन चीजिए ने बिगर डेड़ साल से मैं बंगाल प्रदेश का भी प्रभारी हूँ और वो भी जिम्मेवारी पार्टी के केंद्रे नित्रित ने द त्यार करना और निश्ची तरुप से कह सकता हूँ कि इस बार जब पस्ची मंगाल के लोकसभा का परिणाम आएगा तो वो बहुत ही बेहितर होगा और भारती जिंदा पार्टी की जो ताकत बड़ी है और ममता बनर जी की सरकार जिस प्रकार से अलोक प्रिये हुई है और म जिम्यवारी बिहार के अंदर काम करने के लिए दी बिहार के अंदर भी काम करता रहा तो बिहार मेरा घर है राज्य है और यहां के सारी जिम्यवारियों का निर्वान करते हुए अन्य राज्यों की भी जो जिम्यवारी पार्टी से मिलती है वो करता रहा हूं करता संसों से पुवंचिन को उमिद्वार बनाया क्या करन रहा तरफिक उन्होंने सुएंट ट्वीट करके इसके जानकारी देख एक तवाल है कि राजत की और से लगातार परिवारवाद को लेकर के जो है हमला बोला गया है और कहा गया है कि पधान मंतिर ने रिमोदी के पास में परिवार ही नहीं है तो को कहते है आप देखें जो रास्ति यह जनता दल और लालू जी का परिवार है उनके परिवार का मतलब होता है गोटाला उनके परिवार का मतलब होता है ब्रस्टाचार करने वाला व्यक्ति उनके परिवार का मतलब होता है उस परिवार में ही जन्म लिया हुआ व्यक्ति और उस जन्म लिये हुए व्यक्ति जो जिसने उस परिवार में जन्म लिया है उसी के लिए आरक्षण ये है उनका परिवार और नरेंदर सहतालीस तक विक्सित भारत का निर्मान करना और उस निर्मान में अपना योगदान करना और नरेंदर मोदी जी के परिवार का मतलब होता है हर भारत वासी के सुख दुख की चिंता करना ये अंतर है नरेंदर मोदी जी के परिवार में और ये जो परिवारवादी लोग हैं परिवार में, तो आज देश नरेंद्र मोधी जी के परिवार से जुड़ना चाहती है, इसलिए आपने देखा होगा विगत कुछ दिनों में, बहुत बड़े पैमाने पर सोचल मीडिया के माधन से भी, मैं मोधी के परिवार से जुड़ा हूँ, मोधी का परिवार करके, अब वो जाने उनको जो जो स्लोगन गढ़ना है गढ़ते रहें लेकिन बिहार की जानता जानती है कि उनकी पार्टी उनके परिवार की पार्टी है उनकी पार्टी में वो होंगे उनके भाई होंगे उनकी माता जी होंगी उनके बहें जी होंगी उनके पिता जी होंगे उसके अलावा सामान्य व्यक्ति समाज का या राजनिति कारे करता नहीं होता है उपमुख मंतरी का पद मिल्ला होगा उनके परिवार को मुख मंतरी का पद मिल्ला होगा उनके परिवार को नेता परतिपक्ष का पद मिल्ला होगा उनके परिवार को मंतरी का पद मिल्ला होगा तो प बहुत साफ तोर पे बार-बार मानी मोदी जी ने कहा है सबका साथ सबका विकास सबका प्रयास और सबका विश्वास हम सबको साथ लेके चलने में भरोसा रखते हैं सबका विकास हमारा मोटो है सबका विस्वास हमारे साथ जुड़ा है और इस विस्वास में और इस विकास में सबका प्रयास भी है. अब नई जिम्मेवारी को इन्होंने जो है स्विकार किया और कहा है कि पार्टी को और भी ज्यादा इसे जो है बल मिलेगा इसकर बस इतना ही बने रही एने इस पोनेशन के साथ धन्यवाद